नमस्कार विद्यार्थियों, मैं बद्री विशाल चारण, राजकीय महाविद्यालय पिंडवाड़ा। जैसा कि आप सबको विदित है, अपने पिछले वीडियो में हमने जर्मनी का एकीकरण भाग एक देखा था। ये बीए तृतीय वर्ष के द्वितीय पेपर 1840 वर्ल्ड हिस्ट्री 1848 टू 1950 तक का हिस्सा है, का यूनिट सेकंड का हिस्सा है। आज अपने इस वीडियो लेक्चर में हम उसी कड़ी में दूस जर्मनी का एकीकरण पार्ट दो देखेंगे। आपको बता देना मैं उचित समझता हूँ कि भाई ये जो जर्मनी का एकीकरण टॉपिक है, ये ओवरऑल अपन तीन वीडियो में पूरा करेंगे। तो उसी कड़ी में इसका जो पहला वीडियो था वो पिछली बार देखा, आज दूसरा है, वह आज ही हम तीसरा वीडियो भी डालेंगे। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे जर्मनी के एकीकरण में सहायक तत्व, बिस्मार्क का जर्मनी का एकीकरण में योगदान व उसकी कूटनीति, और तीसरा बिस्मार्क की दीर्घदृष्टि योजना। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं जर्मनी के एकीकरण में सहायक तत्व। मंद गति से विकसित हो रहे जर्मनी राष्ट्रवादी आंदोलन के लिए निम्न तत्व सहायक सिद्ध हुए। पहला, बौद्धिक अथवा वैचारिक आंदोलन। फ्रांसीसी क्रांति के बाद जर्मन लेखकों, कवियों, इतिहासकारों ने जर्मन राष्ट्रवाद को जागृत करने का महती कार्य किया। कवियों ने जर्मनी की महानता में गीत लिखे तो इतिहासकारों ने उसके प्राचीन गौरव को उद्घाटित किया। जर्मनी में वैचारिक क्रांति का आधार उग्र राष्ट्रीयता थी। हीगल ने राज्य की सार्वभौमिकता का प्रतिपादन किया। ट्रिस्के ने घोषणा की कि हमारे पास कोई पितृभूमि नहीं है, केवल होहेनज़ोलर्न ही हमें एक पितृभूमि दे सकते हैं। फिक्टे, हीगल, डालमैन, बॉमर, हासन तथा नॉवलिस की रचनाओं ने जर्मन राष्ट्रवाद को उद्वेलित कर दिया। किसी भी आंदोलन का एक वैचारिक पक्ष होता है। आंदोलन में होने वाली गतिविधियों के लिए एक विचार चाहिए जो कि आंदोलनकर्ताओं को आंदोलित करे। एक केंद्रीय विचार जितना सशक्त, जितना तर्कपूर्ण, वह जितना उदाहरणों से परिपूर्ण होगा, कोई भी उसके आधार पर चलने वाला आंदोलन भी उतना ही संगठित व उतना ही उत्साह से भरा हुआ होगा। तो इस प्रकार हीगल, त्रिस्के, फिक्टे आदि विचारधा विचारकों ने जर्मनी के एकीकरण के लिए एक पृष्ठभूमि तैयार की। दूसरा, जोलोवरीन 1819। प्रशा ने 1819 में पहली बार स्वासबर्ग सौंदर्य शोषण नामक छोटे से राज्य के साथ सीमा शुल्क संबंधी संधि करके जोलोवरिन या सीमा शुल्क संघ की स्थापना की। 1834 तक जर्मनी के 18 प्रमुख राज्यों इसमें सम्मिलित हो गए और 1850 तक संपूर्ण जर्मनी इस आर्थिक संघ में सम्मिलित हो चुका था। इस संघ ने जर्मनी की एकता को आर्थिक मार्ग से वास्तविक रूप देना प्रारंभ किया। इस संघ द्वारा नेतृत्व करके प्रशा ने अपना महत्वपूर्ण बहुत बढ़ा दिया। कैटलबी के शब्दों में जोलवरीन के निर्माण ने भविष्य में प्रशा के नेतृत्व में जर्मनी के एकीकरण का मार्ग प्रशस्त कर दिया। औद्योगिक विकास। औद्योगिक क्रांति का प्रसार प्रसा में भी हुआ। रेलों का जाल बिछे जाने तथा जोलोवरिन की स्थापना से इसका मार्ग प्रशस्त हुआ। औद्योगिकरण ने एक नए पूंजीपति वर्ग को जन्म दिया, जो अपने आर्थिक हितों के लिए जर्मनी की राजनीतिक एकता और दृढ़ केंद्रीय सरकार की स्थापना पर जोर दे रहे थे। इससे एकीकरण आंदोलन को बल मिला। चौथा 1848 की क्रांति तथा फ्रैंकफर्ट संसद। यूरोप के विभिन्न देशों में 1848 में हुई क्रांति तथा मेटरनिख के पतन की सूचना से जर्मन राष्ट्रवादियों की भावना को बहुत बल मिला। राष्ट्रवादियों ने 1848 में फ्रैंकफर्ट में जर्मन एकता को निश्चित रूप देने के लिए जर्मन राज्यों के प्रतिनिधियों की संसद भी बुलाई, किंतु फ्रैंकफर्ट संसद भी असफल हो गई, क्योंकि एक तो इसके प्रतिनिधियों ने व्यर्थ के विवादों पर बहुत सा समय नष्ट कर दिया। इसके अलावा ऑस्ट्रिया भी बड़ी उग्रता से विरोध कर रहा था, किंतु इन सब प्रयत्नों से जर्मन राष्ट्रवाद को बल ही मिला। 1861 में फ्रेडरिक विलियम चतुर्थ के स्थान पर विलियम प्रथम प्रशा का राजा बना। महान सैनिकवादी और अत्यंत महत्वाकांक्षी इस व्यक्ति को यह दृढ़ विश्वास था कि प्रशा के नेतृत्व में ही जर्मनी का एकीकरण हो सकता है। एकीकरण के उद्देश्य को पूरा करने के लिए विलियम प्रथम सेना का पुनर्गठन करना चाहता था, क्योंकि शक्तिशाली प्रशा ही एकीकरण अभियान का नेतृत्व कर सकता था। सेना के पुनर्गठन की योजना जब युद्ध मंत्री फानरून ने प्रसा की संसद में प्रस्तुत की तो संसद ने इसके लिए धन देना अस्वीकार कर दिया। इस गतिरोध को दूर करने के लिए विलियम ने बिस्मार्क को बुलाया, जो कि इस समय पेरिस में प्रशा का राजदूत था। अब बिस्मार्क को सेना के पुनर्गठन की योजना सौंपते हुए विलियम ने उसे सितंबर अठारह में प्रधानमंत्री के पद पर नियुक्त किया। बिस्मार्क और जर्मनी का एकीकरण। बिस्मार्क का विश्वास था कि जर्मनी उदारवादी आदर्शों के लिए नहीं, वरन शक्ति के लिए प्रसा की ओर देख रहा है। इसलिए प्रसा को अपनी शक्ति एवं सत्ता को सर्वोच्च रखना ही चाहिए। जर्मनी की समस्या का समाधान बौद्धिक भाषणों से नहीं, वरन प्रसा के नेतृत्व में रक्त और तलवार की नीति से ही होगा, यह बिस्मार्क का मानना था। यहाँ उसकी उदारवादी विरोधी मनोभावना और बलपूर्वक राष्ट्रीय एकीकरण में विश्वास स्पष्ट दिखाई देता है। इसके पीछे बिस्मार्क की यूरोपीय राजनीतिक विस्तृत समझ भी प्रकट होती है, क्योंकि यह निश्चित था कि यूरोपीय शक्तियाँ फ्रांस, इंग्लैंड, रूस, ऑस्ट्रिया जर्मनी का एकीकरण नहीं होना देगी, क्योंकि संयुक्त जर्मनी यूरोप की शक्ति संतुलन के लिए खतरा था और यदि शक्तिहीन प्रसा ने एकीकरण कर भी दिया तो ये शक्तियाँ सदैव से दुर्बल और दबाती रहेगी। इस प्रकार बिस्मार्क दूरदर्शी एवं तपा हुआ राजनीतिज्ञ था, किंतु उसके सामने समस्याएँ भी कम नहीं थी। जब वह चांसलर के पद पर नियुक्त हुआ तो उसके सामने दो प्रमुख समस्याएँ थी। उदारवादियों से पहला, उदारवादियों से निपटना, ताकि प्रशा की सेना के पुनर्गठन के लिए आवश्यक धन उपलब्ध कराने में संसद टांग न अड़ाए। दूसरा, जर्मनी के एक जर्मनी के शक्तिहीन राष्ट्रीय संघर्ष को बलपूर्वक अपनी परिणति पर पहुंचाना। चांसलर के पद पर आने के बाद उसका पहला काम था सम्राट के सैनिक सुधारों को लागू करना। जब निम्न सदन से स्वीकृति नहीं मिल सकी तो केवल उच्च सदन की स्वीकृति द्वारा ही सेना के सुधारों के लिए आवश्यक धन जुटा लेना प्रारंभ किया। इस प्रकार बिस्मार्क का यह कदम चाहे असंवैधानिक था, किंतु राजहितों को सर्वोपरि मानकर उसे एक नानक उसने ऐसा किया। बिस्मार्क की दीर्घदृष्टि योजना, रक्त और तलवार की नीति द्वारा बिस्मार्क ने अपने उद्देश्य को प्राप्त करने का संकल्प तो संसद में घोषित कर दिया था, लेकिन इस नीति की सफलता के लिए सफल कूटनीति भी आवश्यक थी। इस संबंध में बिस्मार्क ने दो महत्वपूर्ण निर्णय लिए। प्रथम, अठारह में बिस्मार्क द्वारा पोलिश क्रांतिकारियों की मदद नहीं करना। इससे रूस की बिस्मार्क से प्रगाढ़ मैत्री स्थापित हो गई।
बिस्मार्क भी जानता था कि जर्मनी के प्रश्न पर ऑस्ट्रिया के युद्ध अवश्यंभावी था और उसके लिए रूस की मित्रता बहुत उपयोगी थी। जर्मनी में ऑस्ट्रिया की सर्वोच्चता को अस्वीकार करना। अठारह में जर्मनी ने अपनी प्रतिष्ठा को पुनः पुनः स्थापित करने के लिए, क्योंकि अठारह में इटली के हाथों वह हारा था, ऑस्ट्रिया जर्मन परिसंघ को पुनर्गठित करना चाहता था, किंतु बिस्मार्क की नीति पर प्रशा ने इसे अस्वीकार कर दिया। ऑस्ट्रिया ने अंतिम बार जर्मनी का नेता बनने का असफल प्रयास किया और यहाँ से कैटलबी के शब्दों में ऑस्ट्रिया के पतन की कहानी प्रारंभ हुई। इस प्रकार हमने देखा किस प्रकार किन परिस्थितियों में बिस्मार्क को नियुक्त किया गया चांसलर के पद पर, उसने किस प्रकार उदारवादियों की बात का उदारवादियों के पक्ष की अवहेलना करते हुए एक मजबूत राष्ट्रीय राज्य के निर्माण की तरफ मार्ग प्रशस्त किया, किस प्रकार उसने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किनको सहयोग किनको असहयोग, जिससे कि एक कूटनीतिक संघर्ष का निर्माण हो सके। धन्यवाद। अगले और अंतिम वीडियो में हम जर्मनी के एकीकरण के प्रथम, द्वितीय या तृतीय चरण को देखेंगे। शुक्रिया, धन्यवाद।